दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STDI WITH BUDDHASEN के यूट्यूब चैनल पर। अगर आप अभी तक सीटेट का सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं कर पाए हैं तो यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। आपको सीटेट का सर्टिफिकेट या मार्कशीट डाउनलोड करने के लिए या तो आप प्ले स्टोर से Digilocker ऐप इंस्टॉल कर लीजिए या फिर आपके फ़ोन में क्रोम या मोजिला ब्राउज़र होगा तो आप उसे ओपन कर लीजिए। अगर आप Digilocker ऐप इंस्टॉल करना नहीं चाहते हैं तो आपको अपने क्रोम ब्राउज़र या मोजिला ब्राउज़र ओपन करना है और उसमें आपको गूगल में Digilocker लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप Digilocker लिखकर सर्च करते हैं तो आपके सामने ये Digilocker dot G O V dot in ये एक वेबसाइट मिलेगी और इस पर आपको जूम करके दिखाते हैं थोड़ा सा। दूसरा आपका लिखा हुआ आएगा accounts dot Digilocker dot G O V dot in. इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज पर पहुंच जाते हैं। जैसे ही आपके सामने ये नेक्स्ट पेज खुलता है, कुछ इस तरह का डैशबोर्ड खुलेगा आपके सामने। अगर आपने पहले से अकाउंट बनाया है तो आपको अकाउंट क्रिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो नए हैं, जिनका अकाउंट अभी तक नहीं बना है, उन्हें Digilocker पर अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो आपको अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, सबसे पहले आपको एज पर आधार, आधार में जो आपका नाम है उस पर डालना है। उसके बाद आपको अपनी जन्मतिथि लिखनी है, मेल या फीमेल जो भी हो आप अपना लगाइएगा। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर दर्ज करिएगा, छः अंक की पिन अपने मन से बनाकर डाल दीजिए। उसके बाद ईमेल आईडी आपको अपनी दर्ज कर देनी है, आधार नंबर लिखकर आपको सबमिट मार देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद आपको सिंपल साइन इन करना है। अगर आप पहले से आपका अकाउंट तैयार है तो आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। साइन इन क्लिक करने के लिए कुछ आपका डैशबोर्ड इस प्रकार का होगा। तो साइन इन क्लिक करने के लिए आप मोबाइल या आधार के थ्रू या यूज़र आईडी आपका बनी होगी तो यूज़र के थ्रू आप इस पर क्लिक करके यूज़र और आप अपना पिन डालकर साइन इन कर सकते हैं। तो आप इन दोनों माध्यम से का प्रयोग कर लें। आप अपना आधार और अपनी पिन डालें और साइन इन पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज पर ये आपका खुलकर आ जाएगा आपका डैशबोर्ड। जैसे ही आपका डैशबोर्ड खुलकर सामने आ जाएगा तो आपको इंस्टीट्यूट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टीट्यूट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पर पहुंचते हैं। नेक्स्ट पेज कुछ आपका इस तरह का खुलकर आएगा आपके सामने। इस पर आपको गेट मोर इंस्टीट्यूट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है।
पहले आपको इश्यूड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इश्यूड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये डैशबोर्ड खुलकर आएगा। तो इसमें आपको गेट मोर इश्यूड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये नया डैशबोर्ड खुलकर आएगा। इस पर आपको central board of secondary education इस लोगो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लोगो के लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड खुलकर आएगा। इसको आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा नीचे आना है। ये आपका टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट सर्टिफिकेट और ये मार्कशीट जो आपको चाहिए सर्टिफिकेट, तो आप इस पर क्लिक कर दें सर्टिफिकेट पर। जैसे ही आप सर्टिफिकेट पर क्लिक करते हैं तो आप नेक्स्ट पेज कुछ आपका इस तरह होगा। इसमें आपका सेंट्रल बोर्ड एजुकेशन पहले से ही आपका सेलेक्ट मिलेगा और इसमें आपका टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट सर्टिफिकेट, आपने सर्टिफिकेट पर क्लिक किया है। उसके बाद आपको यहाँ अपना रोल नंबर डालना है और यहाँ आपका आपने जिस ईयर और मंथ में आपने सीटेट की परीक्षा पास की है वो आपको डालना है। उसके बाद आपको इन्फॉर्मेशन पर टिक कर देना है और गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देना है। जैसे आप गेट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देंगे तो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपका सर्टिफिकेट आपका सर्टिफिकेट इश्यूड डॉक्यूमेंट्स के ऊपर दिखाई देगा। देखिए यहाँ इश्यूड इश्यूड डॉक्यूमेंट्स है, यहाँ आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा। जैसे हमारा यहाँ आ गया है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट और सर्टिफिकेट, हमने दोनों डाउनलोड कर रखा है, तो ये आपका दोनों आ जाएगा और यहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस सिंपल वे के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।